नमस्कार, आप देख रहे हैं news eleven Bharat और अब तक की बड़ी और अहम खबरों के साथ मैं हूं डिंपल। नियोजन नीति के निरस्त होने पर छात्र सड़क पर उतरे हैं। विधानसभा से निकलकर छात्रों को पुलिस ने रोक दिया। वहीं छात्र नेता देवेंद्र महतो को पुलिस ने हिरासत में ले लिया। इस बीच मंत्री सत्यानंद भोक्ता, लंबोदर महतो, दीपिका पांडे सिंह और विनोद सिंह छात्रों से बातचीत करने पहुंचे। नियोजन नीति निरस्त होने के बाद परेशान थे छात्र छात्राएं और इसी वजह से आज सड़क पर उतर आए थे। प्रदर्शन उन्होंने किया, लेकिन विधायकों के आश्वासन देने के बाद वे शांत हुए। उनकी चार सूत्री मांगों को मान लिया गया। मंत्री सत्यानंद भोक्ता, सुदिव्य सोनू नई नियोजन नीति पर भी काम किया जाएगा। नियोजन नीति चार सूत्री मांगों पर बनी सहमति और नई नियोजन नीति पर मुख्यमंत्री से अब आश्वासन दिया और इसके बाद सब प्रदर्शन खत्म कर अपने अपने घर लौट चले। सुबह से ही आज पुराने विधानसभा छात्र छात्राओं ने प्रदर्शन किया था। काफी चिंतित थे, आक्रोश था उनमें, अपने भविष्य को लेकर परेशान थे और इसी वजह से अपने सवालों को लेकर, अपनी मांगों को लेकर सड़क पर उतरे थे ताकि उनकी आवाज सरकार तक पहुंच सके और आखिरकार उनकी मांगे सुनी गई। उनसे बातचीत करने के लिए विधायक पहुंचे थे, जिन्हें खुद सी एम hemant soren ने भेजा था और बातचीत करने के बाद छात्र छात्राएं शांत हुए। सरकार से गुहार लगा रहे थे नियोजन नीति को लेकर और अब उनकी चार सूत्री मांगों पर सहमति बन चुकी है। मुख्यमंत्री से चर्चा होगी उनकी मांगों को लेकर। नियोजन नीति को लेकर प्रदर्शन पर बैठे छात्र छात्राएं लौट चुके हैं। सुबह से ही आज सड़क पर उतर आए थे विद्यार्थी।
कई छात्र छात्राएं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे थे और इसी वजह से उनमें ज्यादा गुस्सा था। नियोजन नीति रद्द होने के बाद अपने भविष्य को लेकर वे परेशान थे, चिंतित थे और आज प्रदर्शन पर उतर आए थे। पुराने विधानसभा के गेट के पास प्रदर्शन कर रहे थे, जिन्हें पुलिस ने रोकने की कोशिश की और शाम में जब विधायक उनसे मिलने पहुंचे उसके बाद स्टूडेंट्स शांत हुए और अपने अपने घर लौटे। सरकार के प्रतिनिधि जब उनसे बातचीत करने पहुंचे तब वे संतुष्ट हुए और प्रदर्शन को खत्म किया। उनकी चार सूत्री मांगे थी, उनकी मांगों को सुना गया और अब मुख्यमंत्री से भी इस बारे में चर्चा होगी और अब शायद नई नियोजन नीति बनेगी। मंत्री सत्यानंद भोक्ता, सुदिव्य कुमार सोनू, दीपिका पांडे पहुंचे थे। नई नियोजन नीति पर मुख्यमंत्री से चर्चा होगी, बातचीत होगी और उसके बाद कोई ठोस निर्णय लिया जाएगा, जिसका आश्वासन भी दिया गया है विद्यार्थियों को। और आप देख पा रहे हैं कि कम से कम हजारों की संख्या में विद्यार्थी मौजूद थे आज पुराने विधानसभा के गेट के पास।
दिना बुचु माटी हमारा लूटा थे रे, माय हमारा छूटा थे रे, कौन जे बेरा कौन जे बेरा उगा थे। हाय रे हाय रे हाय रे, कौन जे बेरा कौन जे बेरा उगा थे। रोज दिना दादा रोज दिना बुचु गांव हमारा लूटा थे रे। देवेंद्र नाथ महतो को जो रात में गिरफ्तार किया गया है उसका अविलंब रिहाई हो, नहीं तो पूरे jharkhand प्रदेश में छात्र सड़कों पर होंगे।
टेट पास कीजिए, जेट पास कीजिए, सब कीजिए, सब कर लिए, उसके बाद भी नौकरी नहीं है। और एक चालाकी के साथ उनका उम्र को गंवा दिया जा रहा है। और ये आपने सही कहा कि ये मार्च में बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट आते हैं जो हो सकता है कि अंतिम पड़ाव में है नौकरी।
लोग का चार मांग पाते ही चारों मातों चारों चारों मांगों पर निश्चित रूप से हम लोग मुख्यमंत्री जी से बात करेंगे और चाहेंगे कि सकारात्मक पहल हो और सकारात्मक परिणाम भी निकले, इस दिशा में हम लोग कार्रवाई करेंगे।
भोक्ता जी सर, आप लेबर मिनिस्टर हैं, क्या छात्रों को समझाएं आप?
देखिए, जो मांग था छात्रों का, क्योंकि सब घर का लड़का है, घर का हमारे लड़कियां हैं और उन लोगों को मांग जायज है, उस पर सरकार विचार करेगी।
हाँ, तो छात्र संतुष्ट हो गए?
संतुष्ट हो गए हैं। अब उन लोगों को नया फॉर्म नहीं भरना, जो भरा है उसी में सिलेक्शन होना है।
पैसा भी नहीं लगेगा,
पैसा भी नहीं लगेगा और कहीं दौड़ना भी नहीं है और उम्र में भी हम लोग उनको छूट देंगे।
तो ये भी केवल आश्वासन है या फिर ये पूरा होगा?
मैं पूरा हंड्रेड परसेंट इस सरकार जो कहती है वो करती है।
कि कुछ करेंगे?
सरकार सदन से लेकर सड़क तक घिर चुकी है।
अब जाएगी ना जाएगी वो हम लोग स्थानीय स्तर पर उसको निकालेंगे।
छात्र संतुष्ट हुए यहाँ पर, घर जा रहे हैं वो लोग।
छात्र संतुष्ट हैं, सब घर जा रहे हैं।
चलिए, बहुत धन्यवाद सत्यानंद भोक्ता जी। और साथ ही मैं छात्रों के नेता से भी बात करने की कोशिश करूंगा कि।
Like and share videos, subscribe करें हमारा चैनल और प्रेस करें bell icon. News eleven Bharat, सच है तो दिखेगा।